Hello students, welcome back to my YouTube channel Education Your Future. Student, I am Radha Prajapati. I am going to tell you about use of in search of. देखिए student, in search of means होता है कि खोज में। In search of means होता है कि खोज में, यानी सर्च मीन्स क्या होता है खोज, और ऑफ मीन्स होता है काकी के, और इन मतलब होता है में। तो in search of means हो गया कि खोज में। ठीक है स्टूडेंट, बहुत ही इजी है ये यूज। देखिए यह किसी भी टेंस में आ सकता है। तो देखिए मैं आपको स्ट्रक्चर बताती हूँ और उसके बाद एग्जाम्पल बताती हूँ, आपको खुद समझ में आ जाएगा। ठीक है स्टूडेंट, तो देखिए सबसे पहले यानी किसी भी टेंस में आ सकता है, तो कंफर्म नहीं है इसलिए यहाँ हम टेंस लिखेंगे। ठीक है, तो उसको लिखना है लास्ट में in search of, उसके बाद आएगा नाउन आपका आएगा। ठीक है स्टूडेंट, यानी टेंस आएगा, उसके बाद in search of और नाउन। तो देखिए मैं आपको एग्जाम्पल बताती हूँ ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाए। तो देखिए पहला एग्जाम्पल है आपका, हम लोग किताब की खोज में खोज में कहाँ जा रहे हैं। तो देखिए स्टूडेंट, हम लोग किताब की खोज में कहाँ जा रहे हैं। तो सबसे पहले हमें टेंस का प्रयोग करना है, यानी कौन सा, ये जानना है कि कौन सा टेंस है। तो लास्ट में देखते हैं वाक्य के, तो रहा है, रही है, रहे हैं, रहा हूँ, ये किस टेंस की पहचान है स्टूडेंट? प्रेजेंट कंटिन्यूअस की, प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस की क्या है पहचान है, जो कि आप पढ़े हैं। ठीक है स्टूडेंट, ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस की पहचान है। इसमें नियम ये होता है कि helping verb is am are का प्रयोग किया जाता है और जो वर्ब रहता है उसमें I N G जोड़ दिया जाता है, इसका यह नियम है। तो ठीक है स्टूडेंट, तो चल तो चलिए मैं उसी नियम के अनुसार इस टेंस को ट्रांसलेट में बदलती हूँ। तो देखिए हम लोग किताब की खोज में कहाँ जा रहे हैं, वेरी इंपॉर्टेंट ये है कि अगर वाक्य के बीच में क्वेश्चन वर्ड आया है तो उसका प्रयोग सबसे पहले किया जाता है और उसके बाद सब्जेक्ट के अनुसार हेल्पिंग वर्ब का यूज किया जाता है, उसके बाद सब्जेक्ट का यूज किया जाता है, उसके बाद वर्ब का यूज किया जाता है, उसके बाद ऑब्जेक्ट का यूज किया जाता है। ठीक है स्टूडेंट, ये आपका रूल है।
तो देखिए कहाँ, ये एक क्वेश्चन वर्ड है तो इसकी स्पेलिंग सबसे पहले लिख लेते हैं। तो वेयर मीन्स क्या होता है स्टूडेंट, कहाँ होता है। और उसके बाद क्या करना है, सब्जेक्ट के अनुसार हेल्पिंग वर्ब का यूज करना है। तो हम लोग यानी हम लोग क्या है, बहुवचन है, प्लूरल नंबर है, तो इसकी सहायक क्रिया होगी आर। उसके बाद सब्जेक्ट का यूज किया जाएगा यानी वी, उसके बाद क्या यानी वेयर आर वी. अब आपका हो गया ऑब्जेक्ट। तो देखिए गो मीन्स क्या होता है, जाना, लेकिन इसमें I N G जुड़ेगा। और इसके बाद ध्यान देना है तो ये आपका टेंस तैयार हो गया, यानी जितना टेंस था आपका तैयार हो गया। लेकिन अब क्या कहना है कि in search of plus noun, यानी जो नाउन रहेगा वह दोनों एक साथ में रहेगा। किताब क्या है, एक नाउन है, तो किताब की खोज में इतना आप भूल चुके हैं, जान लीजिए कि नहीं है। ठीक है स्टूडेंट, तो देखिए वेयर आर वी गोइंग यानी हम लोग कहाँ जा रहे हैं, इतना ट्रांसलेशन आपका हो गया। अब देखते हैं किताब की खोज में यानी टेंस हो गया, उसके बाद In search of, तो In search of, उसके बाद नाउन, नाउन क्या है, किताब है तो बुक। ठीक है स्टूडेंट, बहुत ही इजी है, बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, किसी भी सेंटेंस में आ सकता है। ये नहीं दिया रहेगा कि आप पढ़े हो या नहीं पढ़े हो, टेंस के अनुसार अगर आप कहीं पढ़ रहे हो तो दे दिया जाएगा, या, या उसके बाद आपको स्पीकिंग यानी बोलने में, अ, ये हेल्प करेगा, या तो फिर आप कोई एग्ज़ाम दे रहे हो उसमें आ जाएगा, तो वेरी इंपॉर्टेंट है। ठीक है स्टूडेंट, तो देखिए मैं आपको दूसरा एग्जाम्पल बताती हूँ, या किस मैं आपको बार-बार बता रही हूँ, कोई भी यूज होगा वह किसी भी टेंस में आ सकता है, तो टेंस आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो देखिए स्टूडेंट, दूसरा है, क्या वह अध्यापक की खोज, खोज में इलाहाबाद नहीं जाता है, नहीं जाता है। तो देखिए क्या वह अध्यापक की खोज में इलाहाबाद नहीं जाता है, तो की खोज में आया तो In search of की क्या है, यूज है। और टेंस को देखते हैं तो क्या वह अध्यापक की खोज में इलाहाबाद नहीं जाता है, ता है ती है ते हैं आया है, तो यह प्रेजेंट इंडेफिनिट की क्या है स्टूडेंट, पहचान है।
प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस की क्या है स्टूडेंट? पहचान है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो आप लोग पढ़े भी हैं, आपके सर भी पढ़ाए हैं, ठीक है स्टूडेंट। तो टेंस आना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो देखिए स्टूडेंट, क्या वह अध्यापक की खोज में इलाहाबाद नहीं जाता है? तो क्या सबसे पहले आया है, इसका यह रूल है कि अगर क्या शब्द वाक्य के पहले आता है तो जो हेल्पिंग वर्ब होता है टेंस में, जो भी हेल्पिंग वर्ब का यूज किया जाता है कर्ता के अनुसार उसका प्रयोग पहले करेंगे, उसके बाद कर्ता। अगर नहीं शब्द आया है तो नॉट का प्रयोग करेंगे, उसके बाद वर्ब का प्रयोग करेंगे। नहीं शब्द नहीं आया है तो उसका प्रयोग नहीं करेंगे। तो देखते हैं इसमें नहीं शब्द आया है, इतना आप छोड़ देंगे कि अध्यापक की खोज, अध्यापक क्या है, एक नाउन है की खोज में, तो इतना आपको बाद में करना है। तो सबसे पहले देखिए वह यानी कौन सा, कौन सा टेंस है, कौन सा टेंस है स्टूडेंट? प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस की पहचान है। तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस की पहचान में ये होता है कि साधारण में जो वर्ब होता है उसमें यस या यस जोड़ा जाता है और निगेटिव सेंटेंस में क्या होता है, डू नॉट का प्रयोग होता है और डज नॉट का प्रयोग होता है। तो डू नॉट का प्रयोग तब होता है जब, जब कर्ता हमारा क्या होता है, प्लूरल नंबर होता है, और डो डज नॉट का प्रयोग तब होता है जब कर्ता हमारा सिंगुलर नंबर होता है, ठीक है स्टूडेंट। तो कर्ता हमारा क्या है, सिंगुलर नंबर है, तो इसलिए यहाँ क्या प्रयोग होगा, डज। अब देखिए इसमें नहीं शब्द आया है तो नहीं शब्द कर्ता के बाद प्रयोग किया जाएगा, ठीक है स्टूडेंट। डज ही, उसके बाद नॉट, उसके बाद गो, ठीक है स्टूडेंट, यानी डज ही नॉट गो। अब कहाँ, इलाहाबाद नहीं जाता है, यानी गो टू इलाहाबाद। उसके बाद आपका आया है in search of, उसके बाद नाउन है तो अध्यापक नाउन है, in search of टीचर, ठीक है स्टूडेंट। बहुत ही इजी है, देखिए बहुत ही इजी है। आप कमेंट में नहीं बताते हो, मैं देखती हूँ। अमन विद्यालय की खोज में शहर क्यों नहीं जा रहा है, क्यों अमन विद्यालय की खोज में शहर क्यों नहीं जा रहा है, ठीक है स्टूडेंट। बहुत ही सरल है, आपको कमेंट में बताना है। देखते हैं कितने स्टूडेंट का सही रहता है। इस वीडियो में सिर्फ यहीं तक स्टूडेंट, अगले वीडियो में मैं मिलती हूँ एक नए यूज के साथ। तब तक के लिए स्टूडेंट बाय बाय, जय हिंद।